आदिल भी आने वाले हैं अभी और मैं बहुत खुश हूँ कि अब आदिल और मेरा रिष्टा बहुत अच्छा है और अभी कुछ भी कोई भी गड़बड नहीं होगा अब फिर जुल्द ही शुरू होने वाला है राकी सावंत और आदिल खान का ड्रामा एक बार फिर साथ आचुके हैं राकी सावंत और आदिल खान दुर्राणी टेलिविजन इंडस्ट्री की सबसे बड़ी ड्रामा क्वीन राकी सावंत की लाइफ के जमेले खतम होने का नाम ही नहीं लेते एक्रेस का हर रोज नया मुकदमा लेकर हाजिर हो जाती है राकी सावंत इन दिनों अपनी पोस्टनल लाइफ को लेकर सुर्खियों में है अब एक बार फिर बिग बॉस फेम एक्रेस का कहना है कि उनके पती आदिल खान दुर्राणी ने उन्हें धोका दिया है राकी के आर करने लगे है अदिल को डेट करते हुए राकी सावन धोका देने और पैच अप करने का ड्रामा कई बार कर चुकी है और अब लोग इससे उप चुके हैं लोगों ने दोनों को निभा निभी का दिया टैग दरसल कुछ दिनों पहले राकी ने कहा था कि आदिल उन्हें किसी धोका देकर चले गए है और इसे बीच अदिल ने खुद पैपराजी के सामने आकर अपने उपर लगे आरोपों का बयान दिया है अदिल ने राकी के आरोपों पर बात करते हुए कहा कि वो हमेशा उनके साथ है और उन्हें ने कहा कि राकी को दोश नहीं देना चाते लेकि जो है और उन्हें मा दोश प्चले माः घंचले आरोपों आरोपों का अपने पर लेकि यवाई को प्रोश जवाई